आपने देखा होगा कि हर चुनाव में किसानों के हक्की बात होती है लेकिन वो सिर्फ सियासी मोहरा बनकर ही क्यों रह जाते हैं लेकिन इस बार जब किसान अंदोलन हुआ उसने सियासत का रुखी बदल दिया और इसका असर ये हुआ कि सत्ताधरी पार्टी के नेता भी अब किसानों की मान मनवल में लगे हुए हैं किसानों के मसीह कहलाये जाने वाले टिकैत परिवार का किसी राजनेतिक दल को समर्थन दिये जाना या फिर विरोध करना एक अलग मायने रखता है इसलिए राजनेतिक दल इस परिवार का आशिरवाद प्राप्त करने की जद्दो पुजहत में लगे ही रहते हैं इसी कड़ी में मोदी सरकार के एक मंत्री भी जुड़ गए हैं राश्ट्रिय लोकदल के प्रत्याशी ने नरेश्टिकैत से सिंबल लिया तो मंत्री संजी उबालियान भी नरेश्टिकैत से मुलाकात करने उनके घर पहुँच गए अब इस नरेश टिकैत ने भी साफ किया है कि संजीव बालियान उनके परिवार के आदमी है और वे कभी भी मिल सकते हैं उनकी मुलाकात का राजनीती से कोई लेना देना नहीं है हाला कि राकेश टिकैट ने ये भी कहा कि किसानों ने बीजेपी को माफ नहीं किया है तो ऐसे में बीजेपी किसी मुगालते में ना रहे वहर तलब है कि BKU के राश्ट्रिय अध्यक्ष नरेश टिकैट ने समाजवादी पार्टी और राश्ट्रिय लोकदल के उम्मीदवार राजपाल बालियान और चंदन चोहान को अपने हाथों से सिंबल दिये थे RLD कारिकरताओं ने इसे समर्थन बताकर सोशल मीडिया पर वाइरल किया तो नरेश टिकैट ने कहा कि उनके परिवार से कोई चुनाओ नहीं लड़ रहा है और ना ही वो किसी का समर्थन कर रहे हैं ऐसे में किसी भी पार्टी का कोई भी नेता आ सकता है हम आराजनेतिक ही है बैरहाल नरेश टिकैट खुद को और अपने संगठन को अराजनेतिक बता सकते हैं लेकिन उनके सियासी दखल को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता अब आगामी चुनाओ पर इसका कैसे और क्या असर पड़ेगा ये तो दसमार्च के नतीजे ही बताएंगे झाल झाल